गुड इवनिंग दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोग से बात करूंगा ICP यानी कि Internet Computer के बारे में, साथ ही यहाँ पे बात करूंगा Vechain के बारे में, vetcoin के बारे में, यानी कि उसके बाद फिर एंड में हम बिटकॉइन का अपडेट लेंगे कि अभी के लिए क्या ट्रेड यहाँ पे बन सकती है। और ये थोड़ी मोटी ड्राइंग जो बनी हुई है इसको मैं अभी यहाँ पे हटा दूंगा, चलो वो लास्ट में हटा लेंगे। लेकिन सबसे पहले ICP के बारे में बात कर रहे हैं। काफ़ी लोगों ने ICP को हाई में लिया हुआ है, जिसकी वजह से काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं कि भाई अभी क्या करें। देखो, एक तो नॉर्मली पूरी मार्केट यहाँ पे गिरी हुई है, तो इसमें ICP का कोई दोष नहीं कि उसका प्राइस गिर रहा है, लेकिन ICP ऑल ओवर देखोगे आप तो काफ़ी ज़्यादा डंप करा है अपने एक्चुअल प्राइस के हिसाब से। और यहाँ पे कोई भी एक्सपेक्ट नहीं करता था कि ट्वेंटी डॉलर तक इसका प्राइस जाना चाहिए। अगर डंप भी आता है तो उसके हिसाब से भी पच्चीस छब्बीस डॉलर के ऊपर इसका प्राइस रहना चाहिए था। लेकिन ओवर डंप क्यों करा, उसके पीछे सबसे बड़ा रीज़न था कि इसकी हाइप बिल्कुल ख़त्म हो जाना ICP की। हुआ क्या था बेसिकली, मैं आपको थोड़ा सा पीछे जाके समझाता हूँ तो आपको सही में आएगा। ICP का प्राइस जब स्टार्टिंग में आया था तो यहाँ पर लगभग चार सौ पचास डॉलर तक इसका प्राइस था। उसके बाद इसकी जो टोटल सप्लाई थी वो उसमें से ज़्यादातर सप्लाई जो थी वो यहाँ पे इसके फाउंडर्स वगैरह के पास पड़ी थी। और जब उन्होंने देखा कि ICP का प्राइस लगातार गिर रहा है तो उन्होंने वो सारे सेल कर दिए, जिसके वजह से बहुत ज़्यादा इसके अंदर डंप आ गया, उसका प्राइस बिल्कुल यहाँ पे रेंगने लगा। फिर भी इसके प्राइस ने वहाँ पे कोशिश करी थोड़ी बहुत यहाँ पे बाइंग वगैरह आई, बिकॉज काफ़ी अच्छा कॉन्सेप्ट लेके ही आए थे स्टार्टिंग में, लेकिन वो अच्छा तरह वर्क नहीं कर पाया उस टाइम। लेकिन उसके अलावा भी इसका प्राइस सौ डॉलर के ऊपर दोबारा नहीं जा पाया, लगभग सौ डॉलर के अंदर ही घूमता रहा। लगभग नॉर्मल प्राइस देखोगे तो आप इसका पचास साठ डॉलर रहता है अगर मार्केट कंडीशन अच्छी रहती है तो। लेकिन अभी ऑलमोस्ट आप देखोगे हाफ हो चुका है अपने प्राइस से ये। तो डंप डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा ही प्राइस करा हुआ है। लेकिन अभी मैं कहूँगा कि अगर आप ICP बाय करने का सोचो तो ICP ज़्यादा अमाउंट में ना बाय करके आप दूसरे जो बेस्ट कॉइन, मतलब जो कुछ स्टेबल कॉइन है, अच्छे कॉइन चल रहे हैं, सोलाना चल रहा है, या जो इतने ज़्यादा डंप नहीं कर रहे हैं, या फिर जो ट्रेंडिंग में चल रहे थे मार्केट गिरने से पहले, उनकी तरफ आप ज़्यादा जा सकते हो। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा अच्छी रिकवरी और ज़्यादा फास्ट रिकवरी आपको देंगे। बात रही इंटरचेंज की कि हमने ICP बाय करा हुआ है, कोई और दूसरा कॉइन बता दो जो डंप पे चल रहा हो तो हम ICP से निकाल के उसमें डाल दें, तो वो करना थोड़ा ज़्यादा रिस्की रहता है। तो उसके लिए मैं आपको कहूँगा अगर आप ऐसा करना भी चाहते हो, अगर आपको कोई लग रहा है कोई और अच्छा कॉइन आपको दिख रहा है, उसमें से आप, अ, ICP से निकाल के उसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो ऐसा मत करना कि पूरा इन्वेस्टमेंट जो है ICP के अंदर वो निकाल के आपने वहाँ पे डाल दिया। ICP अगर आपके पास दस कॉइन पड़े हैं, पाँच कॉइन पड़े हैं, तो उसमें से दो तीन कॉइन का निकाल के दो तीन कॉइन सेल करके आपने दूसरा कॉइन वहाँ पर बाय कर लिया जो डंप इस टाइम हुआ हुआ है। यही बेसिकली रहता है कॉन्सेप्ट जब भी हमें इंटरचेंज करना होता है, कभी भी हंड्रेड परसेंट अपना सेल मत करो, लॉस में बेवकूफ़ी होती है एक तरह से पूरी। बाकी सिंपल सा अगर मैं एक आंसर दूँ आपको ICP के लिए तो इतना बोलूँगा, ICP डंप ज़रूर कर रहा है, लेकिन जैसे जैसे वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो की हाइप बन रही है, हो सकता है कि जैसे मेटावर्स का ट्रेंड आया, वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो का भी वैसे ही ट्रेंड आए, और वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो का जब ट्रेंड आएगा तो वहाँ पे ICP भी उसी लेवल में आता है और ICP सबसे बड़ा भागीदार रहता है वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो का। मैं आपको ये क्लियरली बता देता हूँ। ICP का जो कॉन्सेप्ट है वो बेसिकली बना ही इसके ऊपर था कि इंटरनेट की दुनिया जो है उसको पूरा डिसेंट्रलाइज तरीके से देखा जाए और डिसेंट्रलाइज करा जाए इंटरनेट को, और ये गूगल को कॉम्पीट करने के लिए वहाँ पर बना था। बट उस टाइम डिसेंट्रलाइज सिस्टम इतना ज़्यादा नहीं चलता था, ना ज़्यादा वैल्यू थी उसकी, और वहाँ पे लोग समझते भी इसको नहीं थे। लेकिन जैसे जैसे क्रिप्टो में आगे चीज़ें आई, इसको लोगों ने समझा और अब वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो की लोग बात कर रहे हैं। तो अगर ऐसा कुछ आता है तो वहाँ पे ICP की हाइप अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। तो अगर आपको ICP बाय करना है, आप पाँच दस परसेंट का ही बाय करें, लेकिन ज़्यादा का बाय करना रिस्की है, बिकॉज अगर हाइप बनती है तभी पंप करेगा, अदरवाइज इसके अंदर इतना ज़्यादा पंप नहीं आएगा। हाँ, यहाँ से चालीस पचास डॉलर आपको पहुँच जाएगा, डबल आपका प्राइस ही आराम से कर देगा अगर यहाँ से मार्केट अच्छे से मूव कर जाती है तो। थोड़ा रिस्की हो जाएगा इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना, इसलिए मैं कहूँगा कि कम ही करना तो ज़्यादा बेटर है। बट हाँ, जितना रिस्क होगा उतना प्रॉफिट मिलेगा। आराम से आपको दिख रहा है कि यहाँ पे दुगना प्राइस का हो सकता है जब भी मार्केट रिकवरी करेगी, हालांकि देर में होगा लेकिन हो सकता है, चांसेस पूरे यहाँ पे रहेंगे ICP के होने के। बाकी अगर आपने ICP लिया हुआ है, होल्ड से अच्छा कोई भी तरीका नहीं है मेरे हिसाब से। होल्ड ही एक ऐसा तरीका जो आपको बचा सकता है। ICP इससे पहले भी यहाँ पे इस रेंज के अंदर लगाया, अगर मैं इसका आपको चार्ट दिखाऊं, इतना ज़्यादा डाउन नहीं गया, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे तो लगभग यहाँ पे पहुँचा था अट्ठाईस डॉलर छब्बीस डॉलर के आसपास गया था यहाँ पे जुलाई में भी जब डंप आया था, लेकिन उसके बाद रिकवरी इसने दे दी थी और दोबारा से आप देखो अस्सी डॉलर तक जाता हुआ दिखा था। तो इतनी बड़ी बात नहीं है ICP का इतना ज़्यादा डंप करना, हर बार रिकवरी इस रेंज से करता है, हर कोई डंप करा हुआ है, ऐसा ही नहीं कि ICP करा हुआ है। बाकी ICP के अंदर कभी भी यहाँ पे आप फ्यूचर ट्रेड मत करना, मैं तो ये सजेस्ट करूँगा। मतलब अगर आप लॉन्ग वगैरह लेना का सोचो तो मत लेना, क्योंकि मार्केट गिरेगी तो ये डबल गिरता हुआ आपको दिख जाएगा। इस तरीके से ये कुछ मूवमेंट कर रहा है अभी ICP, और अभी काफ़ी ज़्यादा नीचे आ चुका है। अगर एक्चुअल प्राइस से आप देखो जितना एक्सपेक्ट कोई नहीं करता था। तो पूरा ICP का मेरा अपडेट यही है। अगर मैं आईएनआर के अंदर भी देखूँ तो लगभग लगभग टू थाउजेंड के अंदर मिल रहा है, तो बहुत अच्छा है। फोर थाउजेंड आराम से इसका प्राइस यहाँ से जाना चाहिए। और आप सिर्फ इसको होल्ड करो, अगर आपने बाय करा हुआ है, जब भी आपका प्रॉफिट हो तब आप इसको आराम से जाके सेल कर लेना। मैं ये नहीं कह रहा सौ डॉलर के ऊपर जाएगा, लेकिन हाँ आराम से आपको पचास डॉलर पे ये मिल जाएगा आने वाले एक से छः महीने के अंदर अंदर। तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। ICP मीम कॉइन या फिर शिट कॉइन नहीं है कि ख़त्म हो जाए एक बार में। लो ज़रूर बहुत गया, मैंने आपको रीज़न बताया क्यों इसके जो फाउंडर्स वगैरह थे उन्होंने ये क्या नाइंसाफ़ी करी, इसकी वजह से इसका गेम यहाँ पे ख़राब हो गया। और बाकी प्रोजेक्ट अच्छा आया था जब ये बन के आया था, लेकिन अभी अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है। तो इन्वेस्टमेंट करना मैं इतना ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा ICP के अंदर। बाकी आप समझदार खुद ही हो, मैंने क्यों बताया। वीचेन के ऊपर मैं यहाँ पे आऊँ तो वीचेन आप सभी लोग जानते हो कि एक चाइनीज़ कंपनी है, और जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि चाइना के अंदर बैन करा गया है सारे क्रिप्टो करेंसी Exchanges को। चाइना में पूरी तरीके से माइनिंग, ट्रेडिंग, क्रिप्टो से रिलेटेड सारी चीज़ें बैन है।
तो वहाँ पे थर्टी फर्स्ट दिसंबर लास्ट डेट है जहाँ पे आप अपना फंड निकाल सकते हो एक्सचेंजेस वगैरह से और बिल्कुल ख़त्म कर सकते हो क्रिप्टो से। और वहाँ पे एक्सचेंजेस भी बंद कर देंगे अपनी सर्विस चाइनीज़ के जो लोग हैं वहाँ उनके लिए। तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पहले जो भी इन्वेस्टमेंट जिन्होंने करा होगा, जाहिर सी बात है यहाँ पे ICP के अंदर, वीचेन के अंदर, वो अपना इन्वेस्टमेंट निकाल होंगे। वीचेन तो चाइनीज़ कंपनी ही है, तो इसकी वजह से वीचेन के और ICP के अंदर थोड़ा ओवर डंप मैं बोल सकता हूँ, ओवर सोल्ड ही हो चुके हैं। अगर मैं आर आई सी भी देखूँ इनका, आ, ये देखो ICP का कहाँ जा चुका है, मतलब लगभग बीस परसेंट के भी नीचे, कितना ज़्यादा नीचे हो गया, ओवर सोल्ड कंडीशन में ही दोनों पड़े हुए हैं। तो जब भी वहाँ का रिकवरी करेगी इनके अंदर आपको टू एक्स प्रॉफिट मिल सकता है आराम से, लेकिन थोड़ा रिस्की होगा बिकॉज चाइना के बैन की वजह से इनके ऊपर मुझे लगता है कि और डबल इम्पैक्ट पड़ा है। बैन से नहीं पड़ा लेकिन न्यूज़ से भी पड़ा है इम्पैक्ट इनके ऊपर। बाकी अगर आपको कुछ नया न्यूज़ पता है इन दोनों के बारे में तो आप कमेंट्स के अंदर ज़रूर बता दीजिएगा, जिससे मुझे भी थोड़ा ईजी हो जाए। हो सकता है मैंने वो न्यूज़ नहीं देखी हो जो आपने देखी हो। तो जो चीज़ें थी मैंने आपके साथ शेयर करी और मैंने आपको सोल्यूशन भी सिंपल सा बता दिया कि यहाँ पे होल्डिंग करने के अलावा कोई सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि आप वी चेन को भी देखोगे पहले भी इसके भी नीचे गया, लगभग 0.6 तक गया इसका प्राइस और वहाँ से रिकवरी करा। तो यहाँ से रिकवरी करना कोई बड़ी बात नहीं है। वी चेन एक ऐसी कंपनी है जिसके अंदर बड़ी बड़ी कंपनी का इन्वेस्टमेंट है, बी एम डब्ल्यू जैसी कंपनी का इन्वेस्टमेंट है। तो आप सोच सकते हो वी चेन और ICP दोनों ही प्रोजेक्ट में कोई वो बड़ी बात नहीं है, बट अगर आप यहाँ पे हाई पे बाय करोगे तो डेफिनेटली किसी भी कॉइन के अंदर आपको लॉस होगा। तो अभी होल्ड सबसे अच्छा ऑप्शन रहेगा और कोई ऑप्शन यहाँ पे नहीं है। इंटरचेंज करना है तो आधे कॉइन्स या फिर तीस परसेंट बीस परसेंट कॉइन ही करना, सारे कॉइन मत करना। नेक्स्ट यहाँ पे हम आते हैं बिटकॉइन के ऊपर। तो ये थोड़ी उल्टी सीधी ड्राइंग जो बना रखी है पहले ये हटा देते हैं, उसके बाद यहाँ पे समझने में थोड़ा ईजी रहेगा, वरना यहाँ तो कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। अगर मैं इसको थोड़ा सा हटा दूँ, चलो मैं ऐसे ही बता दे रहा हूँ, उसके बाद फिर बाद में हटा देंगे इसको। इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ, इसको ब्लैक कलर से दिखा देता हूँ। तो जैसे हमने देखा था करंटली कि बिटकॉइन ऊपर की साइड गया, अब देखो रीटेस्ट कर रहा है। अरे भाई बहुत अच्छा रीटेस्ट मिल रहा है हमें यहाँ पे। रीटेस्ट पे आपको यहाँ पे एंट्री ले सकते हो इस लेवल पे, लगभग forty eight thousand one hundred fifty dollar पे आपको एंट्री लेनी है रीटेस्ट के ऊपर। यहाँ से एक अच्छा जंप आने की गुंजाइश है अगर हम रीटेस्ट के हिसाब से देखें और टेक्निकली इसको देखें। अदरवाइज़ यहाँ पे आप एक स्टॉप लॉस ज़रूर यूज़ कर लेना forty seven thousand five hundred six hundred dollar के आसपास, जहाँ पे एक परफेक्ट स्टॉप लॉस आपके लिए रह सकता है। यहाँ पे पाँच परसेंट का लॉस होता है तो होगा स्टॉप लॉस हिट होके, और अगर प्रॉफिट होता है तो बीस तीस परसेंट तक प्रॉफिट आप ले सकते हो। टारगेट यहाँ पे फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर या फिफ्टी वन थाउजेंड डॉलर तक आप सेट कर सकते हो, वरना फिफ्टी थाउजेंड डॉलर के ऊपर ही रखना टारगेट, आराम से सेट हो जाएगा वो। तो ये ट्रेड था जो मैं आपको बताना चाह रहा था यहाँ पे, जहाँ पे आप पंद्रह बीस परसेंट प्रॉफिट आराम से ले सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी।
बाकी जैसे हमने नीचे की साइड सोचा था, यहाँ पे रिटेस्ट पे ट्रेड लेते हैं, वैसे ही हम इस बार ऊपर की साइड ले रहे हैं, क्योंकि दोनों में से एक जगह ब्रेकआउट होना था हमने, लेकिन हमें ट्रेड कहाँ लेना था, रिटेस्ट के ऊपर, जो अब यहाँ पे हो रहा है। तो ये गलती मत करिएगा, यहाँ पे स्टॉप लॉस ज़रूर यूज़ कर लीजिएगा, वरना स्टॉप लॉस यूज़ नहीं करोगे तो ये अगर रिटेस्ट फेल होता है बाई चांस, ये फेक आउट होता है, नीचे की साइड प्राइस आता है, तो आपका यहाँ पे लॉस भी हो सकता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। Stop loss forty seven thousand five hundred dollar के आसपास, और कहाँ पे एंट्री लेनी है, forty eight thousand one hundred sixty dollar के आसपास एंट्री लेनी है। Five x eight x leverage के साथ लॉन्ग लेना है और यहाँ पे फाइव फिफ्टी थाउजेंड डॉलर तक इसको एग्जिट कर लेना है। सिंपल सा रूल है यहाँ पे। तो यही अपडेट था फिलहाल बिटकॉइन के लिए। अगर आपको ट्रेड लेना है इस तरीके से ले सकते हो। बाकी ICP और वी चेन का मैंने बता दिया, होल्ड सबसे अच्छा ऑप्शन है, सबसे प्यारा ऑप्शन है। रीज़न बता दिए क्या डंप आया, कैसे डंप आया इनके अंदर और कैसे रिकवरी कर सकते हैं टाइम के साथ। हालांकि लेट रिकवरी आएगी, लेकिन हाँ जब रिकवरी आएगी तो यहाँ से डबल भी हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कोई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।